ट्वेल्व biology से एनसीईआरटी का मोस्ट इंपॉर्टेंट अंतर परिभ्रूणपोष तथा फलभित्ति में अंतर। तो देखिए differences between perisperm and pericarp. तो एक तरफ मैंने लिख रखा है परिभ्रूणपोष या Perisperm और दूसरी तरफ लिख रखा है फलभित्ति या Pericarp. पहला अंतर है, कुछ बीजों में बीजांड का बीजांडकाय एक पतले आवरण के रूप में बचा रह जाता है, इसे परिभ्रूणपोष कहा जाता है। मतलब कुछ बीज ऐसे होते हैं जिसमें जो ओव्यूल होता है, ओव्यूल का जो न्यूक्लियस होता है वो एक पतले आवरण के रूप में रह जाता है या बचा रह जाता है, उसे ही परिभ्रूणपोष कहा जाता है या Perisperm कहा जाता है। जबकि जो फलभित्ति है, निषेचन के बाद अंडाशय से फलभित्ति का निर्माण होता है, यानी निषेचन हो जाता है उसके बाद में जो ओवरी होती है, जो अंडाशय होता है, उसी से फलभित्ति या Pericarp का निर्माण होता है या Pericarp बनती है। और आपको बता दें कि बीज और फलभित्ति मिल करके फल कहलाते हैं। बीज और फलभित्ति जब आपस में मिल जाती है तो उसे क्या कहा जाता है? फल कहा जाता है। और फिर दूसरा अंतर है, परिभ्रूणपोष एक स्तरीय होता है, इसमें केवल एक स्तर होता है, इसलिए कहा गया था कि एक पतले आवरण के रूप में बचा रह जाता है, इसलिए एक स्तर होता है। जबकि जो फल भित्ति होती है, जो Pericarp होती है, यह तीन स्तरीय होती है, तीन स्तर का बना होता है। फिर अगला अंतर है, परिभ्रूणपोष भोजन संग्रह करता है, यानी भोजन को इकट्ठा करता है। जो एक पतले आवरण के रूप में था वो भोजन को इकट्ठा कर लेता है, जैसे काली मिर्च है, चुकंदर है, कुमुदनी है आदि में। जबकि जो फल भित्ति है, Pericarp है, यह सुरक्षा प्रदान करती है और भोजन भी संग्रह करती है। तो आशा है आपको अंतर अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।